Good morning students, how are you बेटा। आज का हमारा जो पॉलिटिकल साइंस में जो है लेसन होगा भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार, लेसन टू। देखो बेटा, सबसे पहले हम जो है मौलिक अधिकार के ऊपर ही आपको जो है बताएँगे। मौलिक अधिकार किसे कहते हैं? व्यक्ति के व्यक्ति के व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के लिए, व्यक्तिगत, व्यक्ति के व्यक्तिगत के विकास के लिए के लिए जो अधिकार दिए जाते हैं, उन्हें जो अधिकार दिए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार। देखो बेटा, भारतीय संविधान में जो है छह प्रकार के मौलिक अधिकार दिए गए हैं। पहले कितने थे? सात मौलिक अधिकार थे। कौन सा मौलिक अधिकार हटा दिया गया है? संपत्ति का मौलिक अधिकार हटा दिया गया है, वो चवालीसवें संवैधानिक संशोधन के तहत, संवैधानिक संशोधन के तहत हटा दिया गया है। उसे एक विधिक जो है कानून बना दिया गया है। अब देखो बेटा, सबसे पहले लेते हैं हम समानता का अधिकार किसके अंतर्गत है? आर्टिकल चौदह से अठारह। नेक्स्ट, स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल उन्नीस से बाईस। नेक्स्ट, शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल तेईस से चौबीस। नेक्स्ट, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल पच्चीस से अट्ठाईस। नेक्स्ट, सांस्कृतिक शिक्षा संबंधी अधिकार आर्टिकल उनतीस से तीस। और संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल बत्तीस। अब जो है इनका बारी बारी हम एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले लेते हैं बेटा समानता का अधिकार। भारतीय संविधान में समानता का भारतीय राजतंत्र का आधारशिला माना गया है। इसमें हम देखते हैं बेटा, इसमें सभी प्रकार से लोगों के बीच समानता स्थापित करने के अधिकार प्राप्त होते हैं। भारतीय संविधान द्वारा देश के किसी भी नागरिक को जाति, धर्म, रंग, लिंग, जन्म स्थल के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाता। उसे क्या कहेंगे हम? समानता का अधिकार। क्लियर। नेक्स्ट, अगली बात आती है जैसे कि समानता के अधिकार के अंतर्गत शामिल प्रावधान बातें। कानून के समक्ष समानता। कानून के समक्ष समानता किस आर्टिकल में बेटा? आर्टिकल चौदह में। जबकि मैं आपको ये बता दूँ क्या भेदभाव की मनाही, भेदभाव की मनाही, मनाही आर्टिकल पंद्रह। नेक्स्ट, अवसर की समानता, अवसर की समानता आर्टिकल सोलह। नेक्स्ट, छुआछूत की समाप्ति, छुआछूत की समाप्ति आर्टिकल सत्रह। नेक्स्ट, उपाधियों का अंत, उपाधियों का अंत ये किसके अंतर्गत बेटा? आर्टिकल अठारह के अंतर्गत। ठीक है बेटा, तो इसमें कानून के समक्ष समानता मतलब कानून के आधार पर सभी को समान समझा जाता है, कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाता। कानून का समान संरक्षण जाति, धर्म, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध है। रोजगार की अवसर की समानता, पदवियों का अंत, छुआछूत की समाप्ति, ये सभी क्या है, समता के अधिकार के अंतर्गत जो है बातें शामिल की गई, जो कि मैंने आपको आर्टिकल भी बताए। नेक्स्ट, कानून के समक्ष समानता। देश का कानून सभी के लिए क्या होता है बेटा? समान है, चाहे वो क्या गरीब हो या फिर अमीर हो बेटा, गरीब हो या अमीर हो, सभी क्या है, समान है। ठीक है, देश का संविधान सभी को एक न्याय प्रणाली के द्वारा न्याय देता है, इसे कानून के समक्ष समानता कहा जाता है। नेक्स्ट अगली बात आती है रोजगार की अवसर की समानता। प्रत्येक नागरिक को जो रोजगार प्राप्त करने की जो है समानता है, क्योंकि योग्यता के अनुसार रोजगार पाने का अधिकार है, जो कि मैंने आपको बताया आर्टिकल अवसर की समानता किसके अंतर्गत है? आर्टिकल सोलह के अंतर्गत। ठीक है, इसके लिए नागरिकों से उनके जाति, धर्म, लिंग, रंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाता, मतलब सभी को समान समझा जाता है। नेक्स्ट अगली बात आती है स्वतंत्रता का अधिकार या व्यक्तिगत स्वतंत्रता। बिना किसी अन्य की स्वतंत्रता, मतलब बिना किसी अन्य की स्वतंत्रता को नुकसान पहुंचाए, बिना कानून व्यवस्था को ठेस पहुंचाए, या प्रत्येक व्यक्ति अपना का, कोई भी कार्य कर सकता है और अपने अपनी स्वतंत्रता का आनंद ले सकता है। ठीक है, स्वतंत्रता एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार में शामिल जो है प्रावधान कौन कौन से हैं, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल भाषण व अभि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण ढंग से जमा होने या सभा करने की स्वतंत्रता, संगठित होने की स्वतंत्रता, भारत में किसी कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता, भारत में किसी भी हिस्से में बसने व रहने की स्वतंत्रता, कोई भी पेशा चुनने या व्यापार करने की स्वतंत्रता, जीवन की रक्षा या दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, अभिव्यक्ति अभियुक्तों तथा सजा पाए लोगों को अधिकार। तो ये सभी क्या है, स्वतंत्रता से संबंधित अधिकार शामिल है। अब बात आती है जीवन जीने का अधिकार। जीवन जीने का अधिकार बेटा किसके अंतर्गत है? आर्टिकल 21 के अंतर्गत जीवन जीने का अधिकार का प्रावधान है। सर्वोच्च न्यायालय ने यह कहा, माना है कि हर व्यक्ति को अपना जीवन जीने का अधिकार है। इसके लिए यह परिभाषा दी गई है, जीवन के अधिकार का अर्थ है कि व्यक्ति को आश्रय और आजीविका का भी अधिकार हो, क्योंकि इसके बिना कोई व्यक्ति जिंदा नहीं रह सकता। अगली बात आती है व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार। व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार का मतलब क्या है? किसी भी नागरिक को कानून द्वारा निर्धारित प्रक्रिया का पालन किए बिना उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता। इसका अर्थ यह है कि किसी भी व्यक्ति को बिना कारण बताए गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। इसका प्रावधान किसके अंतर्गत है बेटा? आर्टिकल जो है 22 के अंतर्गत, आर्टिकल 22 के अंतर्गत ये व्यवस्था की गई है। मतलब 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। अगली बात आती है अभिव्यक्ति एवं सजा पाए लोगों को संविधान द्वारा प्राप्त अधिकार। गिरफ्तार किए गए जाने पर उस व्यक्ति को अपने पसंदीदा वकील के माध्यम से अपना बचाव रखने का अधिकार होता है। नेक्स्ट, इसके अलावा पुलिस के लिए यह आवश्यक है कि वह अभिव्यक्ति को 24 घंटे के अंदर अंदर निकटतम मजिस्ट्रेट के सामने पेश करे। नेक्स्ट, गिरफ्तारी के समय उसके घर वालों को सूचित करना आवश्यक होता है। नेक्स्ट, उसे यह भी जानने का अधिकार होता है कि उसे क्यों और किसी किस कानून के तहत गिरफ्तार किया गया है। नेक्स्ट, मजिस्ट्रेट ही इस बात का निर्णय करेगा कि गिरफ्तारी उचित है या नहीं। तो ये सभी बातें क्या है, एक गिरफ्तार व्यक्ति के अंतर्गत भारतीय संविधान में क्या अधिकार प्राप्त होते हैं गिरफ्तार व्यक्ति को। अगली बात आती है संविधान के अनुच्छेद 21 के अनुसार किसी भी व्यक्ति को कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के सिवा उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जाएगा। किसी भी अपराध में अभिव्यक्ति अभियुक्त व्यक्तियों के अधिकार कौन कौन से हैं बेटा? नंबर एक, किसी अपराध में दंडित व्यक्ति अथवा अभियुक्त को कानून द्वारा निर्धारित दंड से अधिक दंड नहीं मिलना चाहिए। नेक्स्ट, किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित और दंडित नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट, किसी अपराध में अभियुक्त व्यक्ति को स्वयं अपने विरुद्ध गवाही देने के लिए विवश नहीं किया जा सकता। तो ये कि, किसी भी अपराध अभिव्यक्ति के अधिकार हैं जो कि तीन प्रकार बताए मैंने। अब बात आती है बल का प्रयोग। बल का प्रयोग का अर्थ है अभियुक्त को विवश करना अथवा ज़बरदस्ती जो वह नहीं करना चाहता है वह करना, जैसे डराना, धमकाना, चोट पहुंचाना, मारपीट करना, गैर कानूनी तरीके से कैद करना, ये सभी जो है बल प्रयोग से संबंधित बातें आती हैं। अब अगली आती है निवारक नज़रबंदी। निवारक नज़रबंदी का अर्थ है बिना मुकदमा चलाए किसी व्यक्ति को हिरासत में रखना। निवारक निवारक नज़रबंदी का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? निवारक नज़रबंदी का उद्देश्य है किसी व्यक्ति द्वारा किए गए अपराध के लिए दंडित करना नहीं, अपितु उसे कोई अपराध करने से रोकना होता है। इस प्रकार यह यह कदम दंडात्मक नहीं अपितु सुरक्षात्मक होता है। अगला आता है किसी भी नज़रबंद व्यक्ति को दो अधिकार प्राप्त होना। यह जानने का अधिकार कि उसे किस आधार पर बंदी बनाया गया है। नंबर दो, नज़रबंदी के आदेश के विरुद्ध प्रतिवेदन करने का अधिकार होना। ये सभी बातें क्या है, किसी भी नज़रबंदी व्यक्ति को इस प्रकार दो अधिकार होते हैं। ये एक तो उसे जानने का अधिकार होता है कि उसे किस आधार पर बंदी बनाया गया है, और दूसरा नज़रबंदी के आदेश के विरुद्ध प्रतिवेदन करने का अधिकार भी जो है एक नज़रबंद व्यक्ति को होता है। अब अगली बात आती है आपातकाल। ध्यान से सुनना बेटा, आपातकाल जो कि आप प्लस टू में भी जानोगे। आपातकाल एक अप्रत्याशित, कठिन, खतरनाक स्थिति है जिसमें सरकार द्वारा अधिकांश मौलिक अधिकारों को निलंबित कर दिया जाता है, जिसके अंतर्गत भाषण की स्वतंत्रता, सभा सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, देश के भीतर घूमने फिरने की स्वतंत्रता आदि निलंबित हो जाते हैं। बिना किसी मुकदमा को सरकार किसी को भी हिरासत में रख सकती है। अब नेक्स्ट आते हैं आपातकाल के में मौलिक अधिकारों का पर प्रभाव। नंबर एक, आपातकाल की स्थिति में मौलिक अधिकार पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, जिसके अंतर्गत भाषण की स्वतंत्रता, सभा सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, देश के भीतर घूमने फिरने की स्वतंत्रता आदि निलंबित हो जाते हैं। सेकंड, विधानमंडल ऐसे कानून बना सकती है और कार्यपालिका ऐसे कार्य कर सकती है जो अनुच्छेद 19 द्वारा प्रदत्त अधिकार के खिलाफ जाते हैं। नेक्स्ट, आपातकाल एक अप्रत्याशित, कठिन तथा खतरनाक स्थिति है। इसमें तत्कालीन कार्रवाई की आवश्यकता होती है। आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की सलाह सलाह पर करता है। इसमें स्वतंत्रता, निजी स्वतंत्रता पर ढेर सारे प्रतिबंध देखने को मिलते हैं। इसके अतिरिक्त संविधान में निवारक नज़रबंदी का भी प्रावधान होता है। अगली बात आती है नेक्स्ट, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। धार्मिक स्वतंत्रता अधिकार भारतीय संविधान में किसमें आर्टिकल जो है 25 से 28 में व्यवस्था की गई है। भारतीय संविधान के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को अपनी पसंद के अनुरूप धर्म या मत धर्म या मत का पालन करने या चुनने का अधिकार होता है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो या चाहे अन्य किसी धर्म का या मत के अनुसार उपासना कर सकता हो। इसे ही क्या कहेंगे, धार्मिक स्वतंत्रता। मतलब राज्य का राज्य का अपना कोई धर्म न होना, अपना कोई धर्म न होना क्या कहलाता है? धर्मनिरपेक्षता। ठीक है, तो धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में शामिल प्रावधान, धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार पर प्रतिबंध। सरकार चाहे तो धार्मिक स्वतंत्रता पर कुछ प्रतिबंध लगा सकती है, जैसे लोक व्यवस्था, नैतिकता और स्वास्थ्य के आधार पर सरकार धार्मिक स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगा सकती है। जैसे कुछ सामाजिक बुराइयाँ आदि को दूर करने के लिए सरकार धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप कर सकती है। उदाहरण के लिए सरकार ने सती प्रथा, सती प्रथा क्या होती है बेटा? हम देखते हैं यदि किसी स्त्री का पति मर जाता था तो उसके साथ उसे जिंदा जला दिया जाता था। सती प्रथा, बहुविवाह, मानव बलि जैसी कुप्रथाओं पर प्रतिबंध लगाने के लिए अनेक कदम उठाए गए हैं। अगली बात आती है धार्मिक परिवर्तन। जब कोई व्यक्ति स्वेच्छानुसार अपना धर्म त्याग कर किसी अन्य धर्म को अपना लेता है तो उसे क्या कहते हैं? धार्मिक परिवर्तन। धार्मिक परिवर्तन का अधिकार भारतीय संविधान में किसी भी नागरिक को एक धर्म से दूसरे धर्म में परिवर्तन करने का अधिकार होता है। धर्म परिवर्तन के कुछ प्रकार, धर्म परिवर्तन के कुछ प्रकार देखते हो स्वेच्छानुसार धर्म परिवर्तन। भारतीय संविधान में ऐसे धर्म परिवर्तन को मान्यता देता है जो किसी भी व्यक्ति द्वारा स्वेच्छा से लिया गया है। जबरन धर्म परिवर्तन, हमारा संविधान ऐसे जबरन धर्म परिवर्तन की इजाज़त नहीं देता, यह कानूनी अपराध है। लालच देकर धर्म परिवर्तन, भय या लालच देकर कराया गया है धर्म परिवर्तन भी कानूनी अपराध है। ठीक है, अगला आता है धर्म प्रचार या प्रसार का अधिकार। संविधान हमें केवल अपने धर्म के बारे में सूचनाएँ प्रसारित करने का अधिकार देता है, जिससे हम दूसरों को अपने धर्म की ओर आकर्षित कर सकते हैं। ठीक है, अगला आता है बेटा शोषण के विरुद्ध अधिकार। मानव व्यापार, जब वस्तु की तरह औरतों और पुरुषों को बेचना, भाड़े पर उठाना, अन्यथा उपयोग करना, इसके साथ साथ औरत और लड़कियों से अनैतिक प्रयोजन के लिए व्यापार करना भी मानव व्यापार कहलाता है। बेगार व जबरन मजदूरी, किसी व्यक्ति से उसकी इच्छा के विरुद्ध काम लेना और फिर उसे मजदूरी न देना अथवा उचित मजदूरी न देना क्या कहलाती है? बेगार। मतलब अधिक घंटे काम करवा लिया और वेतन कम देना और या न देना, वो क्या कहलाती है? बेगार या जबरन मजदूरी। तो इस प्रकार से क्या होता है? शोषण। और शोषण का अधिकार किसमें है? आर्टिकल तेईस से चौबीस में।
अगली बात आती है बेटा, हमारे संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार के मुख्य दो प्रावधान हैं। नंबर एक, मानव व्यापार तथा बेगार पर रोक। संविधान के अनुच्छेद तेईस के द्वारा मानव व्यापार तथा बेगार और जबरन काम करवाने को गैर कानूनी घोषित किया गया है। नेक्स्ट दूसरा, बाल मजदूरी पर रोक। बाल मजदूरी को बाल शोषण भी कहा जाता है। चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी फैक्ट्री या दुकान या खान में काम पर लगाना अथवा इस प्रकार के बच्चों से कोई जोखिम वाला काम करवाना क्या कहलाता है? गैर कानूनी। तो इस प्रकार से बाल मजदूरी पर रोक लगाई गई। अगली बात आती है सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार। अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक वह समूह है जिसकी अपनी एक भाषा या धर्म होता है और देश के किसी एक भाग में या पूरे देश में संख्या के आधार पर वह किसी अन्य समूह से छोटा होता है, तो ऐसे समुदाय या जाति को अल्पसंख्यक कहते हैं। सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा प्रावधान है? नंबर एक, अल्पसंख्यक समूह को अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रखने और उसे विकसित करने का अधिकार। नंबर दो, भाषा या धार्मिक अल्पसंख्यक अपने शिक्षण संस्थान खोल सकता है, ऐसा करके वे अपनी संस्कृति को सुरक्षित व विकसित कर सकते हैं। शिक्षण संस्था को वित्त अनुदान देने के मामले में सरकार इस आधार पर भेदभाव नहीं करेगी कि उसे शिक्षण संस्था पर प्रबंध किसी अल्पसंख्यक समुदाय के हाथ में हो। इस प्रकार से हम देखते हैं शिक्षा के अंतर्गत क्या बताया गया बेटा, यदि मान लो शिक्षा के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाता, मान लो सभी के लिए शिक्षा के लिए दरवाजे खोल दिए जाते हैं, ठीक है। इसमें जो है ये मतलब योग्यता के आधार पर कोई व्यक्ति किसी प्रकार की शिक्षा संस्था में जो है शिक्षा ग्रहण कर भी सकता है या शिक्षा संस्था खोल भी सकता है। तो इसे क्या कहेंगे हम, सांस्कृतिक व शैक्षणिक अधिकार, जो कि आर्टिकल हमने आपको बताया कितना, उनतीस से तीस में ये प्रावधान किया गया है, ठीक है। अगला बात आती है बेटा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संवैधानिक उपचारों का अधिकार में संवैधानिक उपचारों का अधिकार संविधान द्वारा नागरिक को दिया गया है। वह अधिकार जिसके अंतर्गत वह अपने मौलिक अधिकार को उल्लंघन की स्थिति में सीधे उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है, ठीक है। प्रादेशिक या रिट, सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए सरकार को आदेश या निर्देश दे सकता है। न्यायालय कई प्रकार के विशेष आदेश जारी कर सकते हैं जिन्हें प्रादेशिक या रिट भी कहते हैं। संवैधानिक उपचारों के अधिकार के विषय में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने क्या कहा है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार वह साधन है जिसके द्वारा सभी प्राप्त अधिकारों की रक्षा की जा सकती है। डॉक्टर अंबेडकर ने इस अधिकार को संविधान का हृदय या आत्मा कहा है। मतलब संविधान का हृदय आत्मा किसे कहा गया है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार को, ठीक है। इसका वर्णन किसमें है? आर्टिकल बत्तीस में इसका वर्णन किया गया है, ठीक है बेटा।
अब अगली बात आती है बेटा, न्यायालय द्वारा जारी रेट के अंतर्गत क्या प्रावधान किया गया है? संवैधानिक उपचारों के अधिकार के अंतर्गत न्यायालय को प्राप्त अधिकार जिससे वे नागरिकों के अधिकारों के लिए हनन को रोक सकता है। जैसे फर्स्ट ये मतलब क्या बता रहे हैं हम, लेख जो उच्चतम न्यायालय के द्वारा कुछ लेख जारी किए गए हैं। तो कितने लेख जारी किए हैं? छः। तो पहले लेते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख। बंदी प्रत्यक्षीकरण द्वारा न्यायालय किसी भी गिरफ्तार व्यक्ति को न्यायालय के सामने प्रस्तुत करने का अधिकार देता, आदेश देता है। यदि गिरफ्तार का तरीका या कारण गैरकानूनी या असंतोषजनक हो तो न्यायालय गिरफ्तार व्यक्ति को छोड़ने का आदेश दे सकता है। नेक्स्ट दूसरा परमादेश लेख। यह आदेश तब जारी किया जाता है जब न्यायालय को लगता है कि कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कानूनी या संवैधानिक दायित्वों का पालन नहीं कर रहा है, तो इससे किसी भी व्यक्ति का मौलिक अधिकारों अधिकार प्रभावित हो, हो सकते हैं। नेक्स्ट निषेध अधिकार। जब कोई निचली अदालत अपने अधिकार क्षेत्र का अतिक्रमण करके किसी मुकदमे की सुनवाई करती है तो ऊपर की अदालत, उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय उसे ऐसा करने से रोकने के लिए निर्देश आदेश जारी कर सकती है। नेक्स्ट अधिकार परीक्षा लेख। जब न्यायालय को लगता है कि कोई व्यक्ति ऐसे पद पर नियुक्त हो गया है जिस पर उसका कोई कानूनी हक नहीं है, तब न्यायालय अधिकार परीक्षादेश के द्वारा उस पद पर कार्य करने से रोक सकती है। नेक्स्ट अगला आता है उत्प्रेक्षण लेख रीट। जब कोई निचली अदालत या सरकारी अधिकारी बिना अधिकार के कोई कार्य करता है तो न्यायालय उसके समक्ष विचाराधीन मामले में मामले को उससे लेकर उत्प्रेक्षण द्वारा उसे ऊपर की अदालत या या अधिकार को हस्तांतरित कर देता है। अगली बात आती है मानवाधिकार। मानवाधिकार का अर्थ है किसी साधारण से साधारण व्यक्ति को प्राप्त वह अधिकार जो एक मनुष्य को प्राकृतिक रूप से या संविधान से प्राप्त हो। इसके बाद में आता है मानव अधिकार आयोग। मानव अधिकार आयोग एक संवैधानिक संस्था है जो अधिकार के हनन के विरुद्ध चौकसी करती है। वर्ष 2000 में सरकार ने राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का गठन किया गया। मानव अधिकार आयोग क्या है? मानव की सुरक्षा के लिए। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग में सर्वोच्च न्यायालय का एक पूर्व मुख्य न्यायाधीश, किसी उच्च न्यायालय का एक पूर्व मुख्य न्यायाधीश तथा मानव अधिकार के संबंध में ज्ञान या व्यवहारिक हो।
ओके बेटा, इस वीडियो के माध्यम से हमने जो जो टॉपिक आपको समझाए, I hope आपके समझ में आ गए होंगे। हमने इस टॉपिक में, इस वीडियो में जो है मौलिक अधिकार क्या है और मौलिक अधिकार के ऊपर व्याख्या करें। और दूसरा हमने जो है, दूसरा जो है टॉपिक हमने लिया क्या, सर्वोच्च न्यायालय ने जो लेख जारी किए हैं, कौन-कौन से लेख जारी किए हैं उनके ऊपर व्याख्या करें। जो हमने पांच लेख आपको बताए। पांच लेख कौन-कौन से बेटा, मैं आपको बता दूं, बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख, परमादेश लेख, निषेध लेख, अधिकार परीक्षा लेख और उत्प्रेक्षण लेख। तो इन सभी क्वेश्चनों को अपने फेयर नोटबुक में राइट करना है बेटा और लर्न करना है। I hope इस प्रकार से आप ये सभी क्वेश्चन अपने फेयर नोटबुक में लिखेंगे और याद करेंगे। ओके बेटा, okay, nice talking to you बेटा, थैंक यू.